प्रेगनेंट लेडिस के लिए अच्छा होता है लेकिन आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि गुड़ हमारे स्वास्ते के लिए कितना अच्छा है तो आईए मैं आपकी दोस्त नायरा आपको परिचित कराते हूँ गुड़ के कुछ और फायदों से टिप नमबर बन सर्दियों के मौसम में गुड़ को खाने का महत्व काप ही पहले से चलता आ रहा है अगर आपको सर्दियों के मौसम में कुछ ज्यादा ही ठंड लगती है तो आपको दूद के साथ गुड़ का सेवन करना चाहिए ऐसा करने से आपके शरी को क्रोटीन के मातरा तो मिले ही ही साथ ही साथ शरी गरम भी बना रहेगा टिप नमबर टू आयूर्वेट के अनुसार गुड़ गुड़ बढ़ाने में हमारी पाचन शक्ति को स्वस्त रखने में बहुत ज्यादा मददगार साबित होता है कहा जाता है कि चावल में अगर गुड़ मिला कर खाया जाए तो बैठा हुआ गला और रुके गुई आवाज जल्दी से ठील को जाते हैं टिप नमबर त्री अगर आपके कान में दर्द है तो आपको गुड़ के अंदर घी मिला कर उसका सेवन करना चाहिए ऐसा करने से आपके कान के धर्द में आराम मिलेगा टिप नमबर फोर खाना खाने के बाद गुड़ का सेवन करने से पेट में कभी भी गैस की प्रॉब्लम नहीं होती है टिप नमबर 5, पांच क्राम सौट को 10 ग्राम गुड के साथ सेवन करने से पीलिया के लोग में पायदा मिलता है टिप नमबर 6, गुड के हलवे का सेवन करने से हमारी मेमरी पावर भी बढ़ती है मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि अपने बढ़ते बच्चों को गुड यानि की जैकरी का सेवन जुरूं कराएं क्योंकि जैकरी हमारे बढ़ते बच्चों के लिए बहुत अच्छा होता है टिप नमबर 7, गुड के सेवन करने से हमारा ब्लड सर्कूलेशन बेटर रहता है साथ ही साथ शरी का मेटापॉलिजम भी ठीक रहता है टिप नमबर 8, गुड के अंगर आयन भरकूर मातरा में होता है तो गुड का सेवन करना एनेमिया के पेशन्स के लिए काफी अच्छा माना जाता है ये थे जैगवी यानि की गुड के फायरे इनका इस्तेमाल कीजिए और लाग उठाइए मेरी हेल्थ और व्यूटी से रिलेटिड वीडियोस को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए तब तक मैं आपकी दोस्तना आरा आपसे इजादित लेती हो